भगवान धन्वंतरी की कृपा से रोगों को करें दूर। जय श्री महाकाल दोस्तों, इस संसार में हर मनुष्य को जीवन में किसी न किसी रोग का अवश्य ही सामना करना पड़ता है और बच्चों एवं बड़े बुजुर्गों को तो आसानी से किसी न किसी रोग की जकड़ में पड़ ही जाते हैं। दीपावली से दो दिन पूर्व पड़ने वाले धनतेरस को वैद्य शिरोमणि भगवान धन्वंतरी का दिन मनाया जाता है। शास्त्रों के अनुसार इस दिन जिस घर में इनकी विधिवत पूजा आराधना होती है, उस घर पर किसी भी प्रकार के रोग की छाया नहीं पड़ती है। तो जानिए भगवान भगवान धन्वंतरी की कृपा से रोगों को दूर कैसे करते हैं। भगवान धन्वंतरी को हिंदू धर्म में देवताओं का वैद्य माना जाता है। शास्त्रों के अनुसार शरद पूर्णिमा को चंद्रमा की पूजा, कार्तिक द्वादशी को कामधेनु गाय की पूजा, त्रयोदशी को धन्वंतरी भगवान की पूजा और चतुर्दशी को काली माता, अमावस्या को भगवती लक्ष्मी जी का सागर से प्रादुर्भाव हुआ था। इसलिए दीपावली के दो दिन पूर्व धनतेरस को भगवान धन्वंतरी का जन्म दिवस मनाया जाता है। इस दिन इन्होंने आयुर्वेद का भी प्रादुर्भाव किया था। चूँकि भगवान धन्वंतरी आयुर्वेद के जनक माने गए हैं, इसलिए यह दिन आरोग्य और दीर्घायु प्राप्ति का दिन भी माना जाता है। इस दिन भगवान धन्वंतरी की अनिवार्य रूप से पूजा करनी चाहिए। धनतेरस के दिन घर परिवार के सभी सदस्यों के निरोगी जीवन के लिए, सभी सदस्यों की लंबी आयु, चिर यौवन के लिए भगवान धन्वंतरी की मूर्ति या फोटो की स्थापना करनी चाहिए। शास्त्रों के अनुसार इस दिन प्रभु धन्वंतरी के चित्र के सामने एक चांदी या तांबे के पात्र में जल रख दें। धूप दीप जलाकर अगर संभव हो तो चांदी के पात्र में खीर, सफ़ेद मिष्ठान आदि रखकर उन्हें भोग लगाएं। उन्हें फल, नैवेद्य, नारियल, पान, लौंग, सुपारी, वस्त्र, मौली, गंध, अबीर, गुलाल, पुष्प, रोली आदि चढ़ाएं। भगवान धन्वंतरी को शंख पुष्पी, तुलसी, ब्राह्मी आदि पवित्र औषधियाँ एवं दक्षिणा भी अर्पित करें। फिर अपने घर परिवार से रोगों को दूर करने हेतु हाथ में अक्षत लेकर प्रार्थना करें और इस मंत्र का जाप करें। ओम रम रुद्र रोगनाशाय धन्वंतर्ये फट। इस मंत्र की कम से कम दो माला का जाप करें। तत्पश्चात ओम धन्वंतरे नमः मंत्र की एक माला का जाप भी अवश्य करें। पूजा के बाद भगवान धन्वंतरी के सामने रखा हुआ जल घर के सारे कोनों में छिड़क दें, छत पर एवं सभी सदस्यों के ऊपर भी छिड़क दें तथा शेष जल जो बचा हुआ है वो तुलसी के पौधे पर अर्पित कर दें। इस प्रकार धनतेरस के दिन भगवान धन्वंतरि की सच्चे मन से पूजा अर्चना प्रार्थना करने से मनुष्य को सभी रोगों में लाभ की प्राप्ति होती है। रोग उस परिवार से दूर ही रहते हैं, इसलिए इस दिन भगवान धन्वंतरि की पूजा अवश्य करें। ऐसी ही रोचक जानकारियों के लिए सब्सक्राइब और लाइक करें हमारे चैनल को। धन्यवाद।